करनाल में हुए भगवान परशुराम महाकुंभ के 10 दिन बाद ही प्रदेश की सियासत में एक नई डेवलपमेंट ये हुई है कि सोनीपत के बीजेपी सांसद रमेश कौशिक के इकलौते बेटे रवीश कौशिक ने सीजीएम यानी चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट के पद से इस्तीफा दे दिया है। वो शाहाबाद में सीजीएम की पोस्ट पर थे। पुष्ट सूत्रों के मुताबिक उन्हें डिप्टी एडवोकेट जनरल के पद पर नियुक्त किया गया है। उनके बारे में कयास लगाए जा रहे हैं कि अब संभवतः वो पॉलिटिक्स ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रदेश में मंत्री रह चुके और अब सोनीपत से दूसरी बार बीजेपी सांसद बने रमेश कौशिक की इच्छा भी रही है कि उनका बेटा उनकी विरासत संभाले।
मैं एक बात कह सकता हूं कि अगर ब्राह्मणों का भला अब भी नहीं होगा तो कभी नहीं हो सकता। ये ऐसे मुख्यमंत्री हैं जो सब समाज को साथ लेकर चलते हैं और आपकी जितनी बातें हैं।
शायद इसी वजह से करनाल के ब्राह्मण महासम्मेलन में जहां बीजेपी के एक ब्राह्मण सांसद ने अपने दिल की बात मंच से बोल दी, वहीं रमेश कौशिक संयमित नजर आ रहे थे। मतलब अंदर ही अंदर खिचड़ी पक रही थी। जुडिशरी के जानकार लोगों का मानना है कि सीजेएम की पोस्ट पर रहे 40 साल के रवीश कौशिक अपने करियर में बामुश्किल सेशंस जज तक पहुंच सकते थे। अब उनके सामने पॉलिटिक्स ज्वाइन करने और बतौर डिप्टी एडवोकेट जनरल के अनुभव से सीधे हाई कोर्ट में जज बनने के मौके रहेंगे। गौरतलब है कि इससे पहले केंद्र में मंत्री रहे चौधरी बीरेंद्र सिंह ने भी अपने आईएएस पुत्र विजेंद्र सिंह को इस्तीफा दिलवाकर उन्हें अपनी जगह हिसार से सांसद बनवा दिया। क्या अब रमेश कौशिक भी यही करने वाले हैं? चलिए देखिए। गोहाना से सहयोगी सुनील जिंदल के साथ पानीपत ब्यूरो से देवेंद्र कथोरिया।